हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टु टेस्टिन किच्छन ट्वेड़िफर, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगे नाश्टी की रेसिपी, तो आज हम बनाएंगे जोवार के आटे से बहुत ही हेल्दी नाश्टा, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, यह बनाने म हम सबजिया काट लेंगे तो मैंने गाजल ले लिया बारिक काट कर आदर शिमला मिर्च ले लाल थोड़ी सी हरी मिर्ची एक टमाटर काट लिया और प्यास बारिक काट लिया हमने थोड़ा हरा धनिया और कड़ी पत्ता ले लिया है तो अब हम जुआर का आटा ले लेंगे त तो आप एक कप जवार का आटा लें तो ये दो कप हमने आटा ले लिया है अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे तो आप चाहें तो दही अभी डाल दें दही मैंने बाद में आड किया इसमें तो आप चाहें तो पहले दही डाल दें बाद में पानी डालें हमको और इसका बैटर ऐसा रहेगा जैसा डोसा और इडली का रहता अब इसमें एक चमज भरके मैंने दही डाल दिया है तो दही यह खटा है अगर नॉर्मल दही हो तो आप दो चमज यानि के करीब आधा कप आप डही डाल दे इसमें फिर दही डालने के बाद अच्छे से आ और इसमें हम सारी जो सब्जी हमने काटके रखी थी वो डाल देंगे तो नमक मैंने अभी आइड नहीं किया है नमक हम बाद में आइड करेंगे तो बारी कटा हुआ प्यास डाल देंगे हम और मैंने गाजर को फाइन चॉप किया है अगर बच्चे कटा हुआ नहीं काते हैं स तो आप इसको ग्रेट बी करके डाल सकते हैं सब्जीयों को अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो शिम्ला मिर्च ले लिए एक हरी मिर्च तीखी वाली और एक हमने बड़ी वाली हरी मिर्च काट ली थी और हर अधनिया डाल दिया है इसमें काट की टमाटर डाल दिया हम कोई इनो या सोडा कुछ नहीं डाला है हम ने इसमें सिर्फ नमक डाल देंगे और ये पूरा बैटर बन के तयार है फिर कुछ दर के लिए हम इसको रख देंगे तो कम से कम 10 मिनिट के लिए आप इस बैटर को ऐसी ही रख दें या तो सब्सी बाद में मिलाएं सब्सी मैंने दालने के बाद में मैंने इसे cover करके रख दिया था तो थोड़ा सा मैंने इसमें जीरा डाल दिया है और इसे अब हम ढ़क कर कुछ देर के लिए रख देंगे तब पानी डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डालकर और इसको हम ग्रैंड कर लेंगे तो चटनी बनकर तयार है अब इस चटनी को हम सर्फ कर लेंगे और बाद में इसमें तड़का लगाएंगे तो इस चटनी को आप दोसे इडली के साथ या पराठो के साथ भी खा सकते हैं बहु कड़ी पत्ता हुआ आपके पास तो आप वो डाल दें तो चार- POC डालτεग यह एक लदिये है ऐख कर के इसको और इसको थोड़ा हम पकायेंगी तो एक मिनिट तक अप इसको लो फ्लेम पर थोड़ा तेल में पकने दें और उसके भाद इस तड़के को हम चट्नी पहों तो ये चटनी भी बनकर तयार हो गई है अब हम उत्पम बनाना स्टार्ट करते हैं तो मैंने बड़ा पैन लिया है तो बड़ा पैन था मेरे पास इसलिए मैंने इस पे छोटे छोटे चार उत्पम बना लिये हैं अगर आपके पास छोटा तवा हो तो आप उस पे दो बना लें या और भी छोटे आते हैं जिसमें मिनी उत्पम बन जाते हैं तो आप वो वाला ले सकते हैं उसमें एक साथ चार बना लेंगे आप तो ये मेरा बड़ा तवा था तो चार इस पे आसानी से बन गए थे एक साथ में और मैंने beetroot को कद्दू कस करके रखावा तक grate करके तो वो थोड़ा सा उपर से beetroot डाल दिया है इस batter के उपर से तो ये batter इतना गाड़ा होना चाहिए कि आप इस पर डालें तो ये देखिए वहीं पर उतना ही है जादा फैला नहीं है पतला होगा तो ये बहुत फैल जाएगा तो उपर से हमने beetroot डाल दिया है ग्रेट किया हुआ और थोड़ा सा हरे दनीय की पत्ति डाल देंगे आप चाहें तो प्याज और गाजर भी डाल सकते हैं अगर बच्चे नहीं खाते हैं कटीवी सबजिया तो आप ये सारी सबजिया बैटर में मिक्स कर दें फिर थोड़ा बना के खा सकते दोसा भी बना सकते इसका फिर थोड़ी देर जब यह सिख जाएगा दो तेन मिनिट बाद तो हम इसे पलट देंगे तो एक चमच टेल और डालेंगे तो टोटल मैंने करीब दो छोटी चमच तेल डाला है बस इसमें बहुत थोड़ा थोड़ा तेल डालना ह और यह नॉन स्टिक पैन तो यह इजी इसपे शिग गया है। आप लोहे के तब यह पैंपी बहुत सकते हैं उत्तपम तो इसे हम मेडियम फ्लेम पर पाच मेरे तक कवर करके पकने देंगे फिर बीच में हम चेक करते रहेंगे और इसे आप पलट दें ताकि उपड़ से भी अच्छे से सिख जाए तो आप बच्चों को लंच बॉक्स में इसे पैक करके दे सकते हैं लंच में बना के दें उनको या फिर ब्रेकफास्ट में बनाते और बड़े भी इसे डाइट पे हैं अगर तो बड़े इसे अपनी डाइट में जरूर शामिल करें जो आरके आटे को बहुत ही हल्दी अप देख सकते हैं तो यह आप उत्तपम जो है बहुत जल्दी बन जाता है तो आप इसे ट्राइट कर सकते हैं फिर इसे अलट प्लेट कर हमने अच्छे से से लिया है तो आप प्रेस करके थोड़ा सा से ले ताकि यह कच्छा न रहे कैसे तो वह हमने निकाल लिए और जो से बच्चावा बैटर मैंने पूरा पैन पे डाल दिया है और यह रोटी के साइस का बन जाएगा तो आप चाहें तो छोटे-छोटे बना ले या फिर बड़े-बड़े बना ले आप तो यह उत्तपम बना कर हमने सर्फ कर लिये हैं तो इसको मैंने हरी चटनी के साथ सर्फ लिए है और आप वजन कम करना चाहरें तो जरूर आप इसे बना कर ट्राय करें गलूटन फ्री है बहुत ही हल्दी और बहुत ही टेस्टी बनता ही है बच्चे तो मांग मांग कर खाएंगे यह चाहें तो आप उन्हें लंच बॉक्स में पैक करके दें तो कॉमेंट्स में बताइएगा जरूर कैसी लगी यह रेसिपी और आप अगर मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें